ना सब्सक्राइब करें ना घंटी बजाएं, आपका समय बड़ा अमूल्य है, इसे व्यर्थ ना गंवाएं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो इसे देखें, वरना अपनी पढ़ाई में लग जाए। हमारे सब्सक्राइबर से ज़्यादा आपका समय कीमती है।
हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका DSGuruji में। कनिष्ठ सहायक यानी कि एलडीसी 2018 Workshop आज यह है। यहाँ पर आपके तमाम जितने भी सवाल आपने पूछे हैं, बहुत सारे डाउट जिस दिन से ये भर्ती निकली उस दिन से आपके दिमाग में चल रहे हैं। इन डाउट्स को क्लियर करना हमारी जिम्मेदारी थी, इसलिए हमने इस वर्कशॉप का आयोजन किया। पहले हमने एक वर्कशॉप आईए के लिए रखी थी, उसमें भी इस वैकेंसी के रिगार्डिंग प्रश्न पूछे गए थे। सबसे ज़्यादा डाउट जो आपके इस वैकेंसी के रिगार्डिंग हैं वो हैं टाइपिंग से संबंधित, और एक अपना कोर्स होता है RSCIT, इससे संबंधित। जिन्होंने RSCIT कर रखा है क्या वो इसको भर सकते हैं, जिनका रनिंग में चल रहा है क्या वो इसको भर सकते हैं। भरने के रिगार्डिंग इसमें सबसे ज़्यादा हम बात करेंगे कौन कौन से टाइपिंग फॉन्ट होंगे और कौन कौन सी चीज़ें हैं जो इसमें मेजर करेंगे। आपके सारे सवाल यहाँ पे लिए जाएंगे। दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले एक बात मैं कहना चाहता हूँ, अगर आपको ये जानकारी है कि कौन इसको भर सकता है, एलिजिबिलिटी क्या है, अगर आप कंफर्म हैं कि कौन कौन इसको भर सकता है और टाइपिंग फॉन्ट के बारे में आपकी कोई जिज्ञासा नहीं है, तो आप इस वीडियो को स्किप कर दें और अपनी पढ़ाई में लग जाएं। हम नहीं चाहते कि आप फालतू में, क्योंकि ये बहुत लंबा वीडियो होने वाला है, क्योंकि सभी के सवालों के जवाब देना हमारी जिम्मेदारी बनती है। कहीं ना कहीं जिनके सवाल हैं वो इसको देखें ताकि आपका समय बर्बाद ना हो, आपका समय ज़ाया ना हो। आप अगर पढ़ाई कर रहे हैं, अभी ये पढ़ाई का टाइम है, तो इस वीडियो को अभी स्किप कर दें, बाद में जब आप फ्री में हो तब आप इसको देखें, ताकि हम नहीं चाहते हैं, अगर एज ए टीचर आप किसी को गाइड कर रहे हैं तो आपको गाइड करना पड़ेगा, भले वो आपके इंटरेस्ट के खिलाफ हो, कि आप उनको सही गाइड करें। तो हम सही गाइड करने की जिज्ञासा रखते हैं, हम सही गाइड करना चाहते हैं। आप अगर आप इसमें प्रश्न पूछा है तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखें, आपका डाउट यहाँ पर हम क्लियर करेंगे, और प्रश्न नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अपने समय का ध्यान रखें। शुरू करता हूं मैं वीडियो। सबसे पहले दोस्तों बात आती है टाइपिंग की। टाइपिंग की बहुत ज़्यादा यहाँ पर बातें चल रही है, सबके अलग अलग दिमाग में आ रहा है, फॉन्ट क्या होगा, किस प्रकार से टाइपिंग होगी, क्या क्या चीज़ें होंगी। दोस्तों मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूँ, आपका जो नोटिफिकेशन आया है सबसे पहले उस पर बात करते हैं, उसके बाद टाइपिंग पे आएंगे और फिर उसके बाद अपन जो आपकी एलिजिबिलिटी उस पर आएंगे। दोस्तों एक बात सबसे पहले यहाँ पे ये है, आपका जो नोटिफिकेशन आया है मेरे हिसाब से अकॉर्डिंग टू मी ये जो है पूरा नहीं है, सही नहीं है, इसमें अभी बदलाव होगा। कारण उसका ये है क्योंकि आपके नोटिफिकेशन में बहुत सारी चीज़ें हैं जो क्लियर नहीं की गई, जैसे कि टाइपिंग स्पीड, ठीक है उसको रहने देते हैं, टाइपिंग स्पीड क्लियर नहीं की गई, हो सकता है वो कट ऑफ निकालें उसके हिसाब से आपकी जिसकी ज़्यादा मैक्सिमम स्पीड होगी उसको ले लेंगे, चलो वो भी मान लेते हैं। लेकिन फिर भी कई बातें हैं जो क्लियर नहीं की गई, जैसे कि अगर बात करूँ मैं आपके नोटिफिकेशन में ये भी क्लियर नहीं है अभी कि कौन कौन सा जो स्टूडेंट है उसकी क्रेडिबिलिटी जो होती है, किस प्रकार से वो एग्जाम में बैठेगा और किस प्रकार से एग्जाम को देगा। जो कंप्यूटर वहाँ पे टाइपिंग का होगा वो क्या स्वयं को लाना है, वहाँ पे लिखा हुआ है, लेकिन टेक्निकली ऐसा पॉसिबल नहीं होगा। वहाँ पे लिखा हुआ है कि कंप्यूटर जो है स्वयं को लाना है, लेकिन क्या आपको लगता है कभी ऐसा हुआ है? तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो बदलाव होना अब इसमें बाकी है इस नोटिफिकेशन में, इसको आप संपूर्ण न मांगें। दूसरी बात मैं यहाँ पे बता देता हूँ, सौ नंबर का आपका टाइपिंग दिया हुआ है। सौ नंबर का टाइपिंग में देखी जाए तो चार भागों में इसको डिवाइड किया है, पच्चीस पच्चीस नंबर के चार भाग है। पच्चीस पच्चीस नंबर के चार भागों में क्या है, एक हिंदी का है, एक अंग्रेजी का है। पचास नंबर का हिंदी, पचास नंबर का अंग्रेजी। पचास नंबर का हिंदी और पचास नंबर का अंग्रेजी में भी दो भागों में डिवाइड दोनों किए गए हैं। पच्चीस पच्चीस नंबर का आपका टाइपिंग टेस्ट होगा, पहला होगा आपका स्पीड, दूसरा होगा एक्यूरेसी, जिसे कहते हैं हम दक्षता। अब यही सबसे बड़ा झोल ये है कि हिंदी की जो टाइपिंग फेज टू की मैं बात कर रहा हूं, आपके थ्योरेटिकली नहीं कर रहा, और इसमें दो भाग में बांटा हुआ है, ए और बी में, यहाँ पे देख लीजिएगा। हिंदी टाइपिंग एग्जाम में हिंदी टाइपिंग टेस्ट जो भी होगा वो किस फॉन्ट में होगा, सबसे बड़ा प्रश्न यही था। तो ये देख लीजिए, यहाँ पे लिखा हुआ है कृति देव लेवल सी ये फॉन्ट है, इसी में होता है। इसका पूरा नाम होता है कृति देव टेन या वन जीरो भी इसे हम कहते हैं। ठीक है, दोबारा यह प्रश्न नहीं होना चाहिए, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। कृति देव टेन में ये होता है और सभी जो चीज़ें होती है वो ज़्यादातर इन्हीं में होती है जो कि गवर्नमेंट एग्जाम में होती है। दूसरी बात यह है, अंग्रेजी का फॉन्ट क्या होगा। अंग्रेजी, अगर यहाँ पर अंग्रेजी के फॉन्ट की मैं बात करूँ तो दोस्तों कैलिब्री फॉन्ट अंग्रेजी का होता है, एक टाइम न्यू रोमन फॉन्ट होता है। तो कैलिब्री में ये होगा, हो सकता है टाइम न्यू रोमन भी हो जाए, लेकिन कैलिब्री की आप मानकर चलिए। दूसरी बात यहाँ पे मैं बता देता हूँ, पच्चीस नंबर का जो आप मटेरियल होगा उसमें सबसे बड़ी बात आ रही है सर स्पीड क्या होगी। दोस्तों स्पीड की अगर मैं बात करूं तो स्पीड यहाँ पर आपकी मैक्सिमम जो स्पीड होगी वो काउंट होगी, और आप ये मानकर चलिए पंद्रह से लेकर के ट्वेंटी फाइव की आपकी स्पीड अगर नहीं है तो ये बहुत ही बड़ा चिंता का विषय है। आप स्पीड पे अभी से वर्क करना शुरू कर दीजिए, एक से डेढ़ घंटा डेली देना शुरू कर दीजिए, क्योंकि इसमें स्पीड का बहुत बड़ा महत्व होने वाला है। दोनों ही भागों में ये होगा, हिंदी और अंग्रेजी में। आपकी अंग्रेजी में स्पीड हो सकती है, आपकी हिंदी में स्पीड होना जरूरी होना चाहिए। ठीक है, इस कितनी स्पीड होगी दोस्तों, 25 वर्ड पर मिनट भी हो सकता है, या आर पे भी वो काउंट कर सकते हैं। एक घंटे में कितना आपको किया, अब एक घंटे में एक घंटे का टाइम नहीं मिलेगा, काउंट एक घंटे के हिसाब से वो कर सकते हैं। इसमें दो चीजें यहाँ पर इंपॉर्टेंट ये है, दस मिनट आपको मिलेंगे, दस से पंद्रह मिनट ज्यादा ज्यादा, उसमें आपकी जो है आपने कितनी बार उस शब्द को टाइप करने के लिए पिंच किया, कितनी बार आपने बटन दबाया, उससे आपकी स्पीड मेजर होगी, शब्द से स्पीड मेजर नहीं होगी। हो सकता है कई बार ऐसा होता है जिसमें शब्द से स्पीड मेजर हो जाती है, लेकिन ये एलडीसी का एग्जाम है, इसमें आपकी पिंच से स्पीड मेजर होने की संभावना है। दूसरी बात मैं आपको बता दूं कि पिंच से स्पीड मेजर होगी, इसका मतलब क्या है, कुछ मत करिए, सिंपल सा कहने का मतलब यह है कि आपके पास जो आप टाइप कर रहे हैं वो टाइप करते करते आपको न तो बैक स्पेस का बटन वर्क करेगा, न ही डिलीट का बटन वर्क करेगा। तो आपको करना क्या होगा कि आपकी टाइपिंग जो आप कर रहे हैं वो सही करें।
गलत कर रहे हो there will be no option. दूसरी बात, आपका जो स्पीड है वो जितना ज़्यादा स्पीड आपका होगा वो जितना आपको हेल्प करेगा। तो आपकी स्पीड आपके सामने होनी चाहिए, इंक्रीज होनी चाहिए। फॉन्ट का मैंने यहाँ पे बता दिया है आपको, कृतिदेव टेन फॉन्ट होने वाला है। अगर मैं बात करूं तो ये बात हो रही है किसकी, जो आपने दिया यहाँ पर काम किया कि किस प्रकार से आपका ये हुआ। ये तो हुआ टाइपिंग का। अब हिंदी प्लस अंग्रेजी दोनों की 25-25 की 50 नंबर ये हो गए अपने, तो 50 नंबर का मटेरियल यहाँ पे कंप्लीट हो गया। लेकिन इसके बाद आता है sir accuracy. What is the mean of accuracy? Hindi में कहते हैं दक्षता। दक्षता क्या होगी? कंप्यूटर के बारे में आप कितने दक्ष हैं। दक्ष मतलब होता है कि आप कितना जानते हैं, कितना नॉलेज रखते हैं, दक्षता उसे ही कहते हैं। तो दक्षता में आपका ये टेस्ट लिया जाएगा, कोई फॉन्ट दे दिया जाएगा, हो सकता है उसको बोल्ड करवाया जाए, उसको अदर फॉन्ट में कन्वर्ट करवाया जाए, उसकी अलग-अलग टाइप से जांच की जाए, ऐसी प्रकार की टाइपिंग आपसे करवाई जाएगी। आपसे एक डेटा दे दिया जाएगा दक्षता में, जिसमें एक डेटा है उसको स्प्रेडशीट में आपको बनाना है, भरना है, यानी कि एक्सेल में आपको डेटा पुट करवाया जाएगा। बहुत सी बार स्टूडेंट को पता नहीं होता है तो वो क्या है, वर्ड में टाइप करना सीखता है, नोटपैड में सब कुछ बनाता है, लेकिन वहां पर एक्सेल आ जाता है। आपको एक्सेल में किस प्रकार से टाइप हो सकता है ये भी आपको देखना है, किस प्रकार से उसके वर्किंग जो होती है एक्सेल की वो किस प्रकार से होती है। दूसरी बात अगर मैं यहाँ पे बताऊं तो सबसे इंपॉर्टेंट बात जो है वो ये है कि आपको एक्सेल की थोड़ी सी जानकारी होना चाहिए। हो सकता है एक दो फॉर्मूले भी वहां पे पुट करवा लिए जाए, हो सकता है फॉन्ट को बोल्ड करना, फॉन्ट को डिलीट करना, किस प्रकार से फॉन्ट को इटैलिक किया जाता है, फॉन्ट को कमांड कौन सी होती है, उस प्रकार की चीजें दक्षता में आएगी। I hope typing का सारा काम क्लियर हो गया होगा। इसके बाद में मैं आपको सबसे बड़ी बात बताता हूँ, 100 नंबर की ये होगी जो कि बहुत ज़्यादा मेजर करने वाली है। मैं इस बात को सबसे पहले क्यों बता रहा हूँ, इस बात को सबसे पहले इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आपकी टाइपिंग आपके सिलेक्शन को डायरेक्टली इफेक्ट करेगी। अगर आपका सिलेक्शन होता है तो उसमें आपकी टाइपिंग का बहुत बड़ा हाथ होने वाला है। तो पढ़ाई करने से पहले ये भी ध्यान रखें कि आपकी टाइपिंग की जो क्या है स्पीड वो होनी चाहिए। आइए के लिए मैंने अभी तक टाइपिंग का एक भी ट्यूटोरियल नहीं डाला है। क्यों नहीं डाला है? कारण उसका यही है कि उसमें टाइपिंग इतना इफेक्ट नहीं करेगी, उसमें सिर्फ वही चीजें इफेक्ट करेगी जो थ्योरेटिकल है। आपके इस एलडीसी के एग्जाम में टाइपिंग बहुत बड़ी की सक्सेसफुल होने वाली है। एक चीज मैं आपको यहाँ और बता दूं, 100 नंबर का पेपर होगा। 100 नंबर का पेपर किसका, फेज 2 का 100 नंबर का पेपर, उसमें टाइपिंग आपका 40% आना जरूरी है, 40% नंबर इसमें आना जरूरी है। अगर यानी कि 40 नंबर आपके टाइपिंग में नहीं आए, टाइपिंग में 40 नंबर लाने की एक ट्रिक भी मेरे पास है। सिंपल सी बात है, आप टाइपिंग में हिंदी पे वर्क करें, इंग्लिश में वर्क करें, थोड़ा थोड़ा सा आप एक्यूरेसी पे ज़्यादा वर्क करें, क्योंकि ये चीज़ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपकी टाइपिंग स्पीड बढ़ेगी, उसमें टाइम लगता है। अगर मैं भी आज स्टार्ट करूँ, मेरी हिंदी टाइपिंग स्पीड नहीं है तो मुझे भी टाइम लगे, लेकिन आप दक्षता अच्छी तरह से कर सकते हो। दक्षता मतलब क्या होती है, आप पता कर सकते हो वर्ड में किस कौन सा फॉन्ट किस प्रकार से काम करता है, क्या क्या चीज़ें होती है, वर्ड के बारे में जान लो, एक्सेल के बारे में जान लो, तो वो 25 नंबर का मटेरियल जो होगा आपका, वहां से आप 25 में से अच्छे खासे नंबर गेन कर सकते हो। तो 25 प्लस 25 तो कितने हो गए। दूसरी बात यह है, आप हिंदी में टाइप करो या अंग्रेजी में टाइप करो, दक्षता एक बार ही पढ़नी है आपको। यानी हिंदी में टाइप करके आप किसी फॉन्ट को बोल्ड करो तो भी बोल्ड वैसे ही होगा, अंग्रेजी में टाइप करके फॉन्ट को बोल्ड करोगे तो भी बोल्ड वैसे ही होगा। एटेलिक करना है, किस प्रकार से चेंज होना है, वर्ड एक्सेल का नॉलेज लेना है, दोनों ही नंबर 50 नंबर में से आपके अगर मान लीजिए 40 नंबर भी आते हैं तो पहली बात तो ये है आप तो यहीं पास हो गए, क्वालिफाई तो आपको दक्षता ही करवा देगी। दूसरी बात है, बहुत इंपॉर्टेंट बातें बता रहा हूं मैं। दूसरी बात, ये चीज जो दक्षता आपकी है ना, ये आपको क्वालिफाई करवा देगी, प्लस आपकी टाइपिंग का यहाँ पे दे नहीं रखा है कि टाइपिंग में आपको फेल करेंगे। टाइपिंग आपकी खराब भी होती है तो आपके टाइपिंग में दोनों में लगे 20 नंबर भी आते हैं तो आप स्कोर कितना कर लोगे, 20 प्लस 40 दक्षता के आपके हैं, 60 नंबर आप टाइपिंग में स्कोर कर लोगे। ये स्कोर कौन करेगा, कौन करेगा स्कोर? ये स्कोर वो करेगा जिसकी टाइपिंग स्पीड इतनी अच्छी नहीं है। दोस्तों ये देखिए, 100 नंबर में से 100 आउट ऑफ 60 वो बंदा ला रहा है जिसकी टाइपिंग स्पीड अच्छी नहीं है। क्यों ला रहा है? क्योंकि अपन ने इस ट्रिक पे वर्क किया है, शुरू से ध्यान दिया है। अगर आपकी टाइपिंग स्पीड अच्छी है तो आप तो इसमें बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हो। तो ये जानकारी मैंने आपको दी जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी। आपका जो भी बंदा एलडीसी का फॉर्म भर रहा है या भरने की तैयारी कर रहा है तो ये जानकारी आप उसको दें, ये आपका फर्ज बनता है। अब बात करते हैं आपके क्वेश्चंस पे। अनेक अनेक प्रकार के आपने क्वेश्चन पूछे हैं, सबके जवाब मैं यहाँ पे दूंगा। रोहित दिवाकर ये हैं, सर मैंने एक वीक पहले ही RSCIT ज्वाइन किया है, तो क्या मैं भी फॉर्म फिल कर सकता हूँ? दोस्तों ऐसे प्रश्न बहुत से मेरे से पूछे जा रहे हैं। यहाँ पर मैं दो जवाब आपको देना चाहता हूँ। आपके नोटिफिकेशन में बदलाव होंगे और उन बदलाव में हो सकता है एक बदलाव ये भी हो जाए कि आपको जो अपीयरिंग है RSCIT में उनको भी फॉर्म भरने के लिए अलाउ कर दिया जाए। SSO ID जब आप बनाते हैं तो उसमें ये पूछा जाता है SSO ID से कि आपका कौन-कौन सा सब्जेक्ट है और कौन-कौन सा कोर्स आपने कर रखा है। जैसे आपने ट्वेल्थ कर रखी है तो ट्वेल्थ की परसेंटेज वहाँ पे लिखाई जाती है, नंबर लिखाए जाते हैं कितने नंबर आपके आए। आपको रोल नंबर लिखना होता है, आपके कितने नंबर आए वो लिखने होते हैं। जब आप आपके रोल नंबर आपके कितने नंबर आए लिखते हैं तो वहाँ पर वो आपकी वो परसेंटेज शो करता है, साहब 60% आपके हैं, ठीक है। इसी प्रकार से RSCIT का भी रोल नंबर प्लस सर्टिफिकेट के जो नंबर होते हैं प्लस उसके साथ क्या लिखाए जाएंगे, आपने कितने स्कोर उसमें किए, कितने नंबर आपके आए। तो अगर आपने जब ज्वाइन ही अभी किया है रोहित जी, तो फिर ये नंबर कैसे लिखोगे आप? तो डेफिनेटली जो अपेयरिंग है उनके लिए सबसे बड़ी दिक्कत है। तो अभी इंतजार करिए कि किस प्रकार से ये चीज़ें होगी। नोटिफिकेशन में अगर बदलाव होगा तो डेफिनेटली आपका चांस बनेगा, अदरवाइज अभी नहीं कह सकता। लेकिन, लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा, खबरों से जुड़े रहिए क्योंकि अभी बदलाव होने की संभावना है। होप मत हारिए, हो सकता है।
आगे है विशाल यादव जी पूछते हैं, सर मेरी गवर्नमेंट जॉब है तो मैं फॉर्म भरना, फॉर्म में बताना पड़ेगा क्या? दोस्तों बिल्कुल सीधी सी बात होती है, अगर आपकी गवर्नमेंट जॉब है तो आपको फॉर्म में बताना पड़ता है। फॉर्म में अगर आप नहीं बताते तो इसका एक तो दूसरी बात ये बेनिफिट नहीं मिलता भाई, गवर्नमेंट जॉब का बेनिफिट तो मिलता है आपको फॉर्म में। और तीसरी बात ये होती है कहीं ना कहीं आपको उसमें फॉर्म में ऑप्शन आता है, उसमें भरना ही पड़ता है, नहीं भरते तो उसमें दिक्कत आपको हो सकती है, क्योंकि आपका एक जो गवर्नमेंट जॉब में होते हैं उनको तो पता होगा, क्योंकि यार वो तो आप तो जॉब में चले गए ना, आप जो बेरोजगार है उनको तो बेचारों को क्या पता। एक नंबर होता है U A N, U N number एक ही होता है। आप कोई सी भी जॉब करें, प्राइवेट करें, सरकारी करें, कभी भी करें, कितनी स्विच करें, ये चेंज नहीं होता। और पीएफ भी इसी से बनता है। तो जब आपका पीएफ ई एस I से जनरेट होता है तो वहाँ पर ये नंबर यूज हो रहा है, तो उनको वैसे ही पता है कि आप गवर्नमेंट जॉब कर रहे हो, उनको नहीं पता कि आप बहुत बड़ी गलती कर दोगे। तो जहाँ पर आपको पूछा गया है कि आपको बताना पड़ेगा तो आपको बताना पड़ेगा। और यूएएन नंबर भी आपको शेयर करने पड़ सकते हैं, यूएएन नंबर ये होते हैं, ठीक है। आगे बात करता हूँ मैं, हनुमान बेनीवाल फैन क्लब से हैं ये बंदे, कौन है? इंग्लिश के लिए बुक बताइए। दोस्तों इंग्लिश के लिए, हिंदी के लिए, सबके लिए मैं बुक के लिए एक अलग ही वीडियो बनाने वाला हूँ, उसमें आप देख सकते हैं। दूसरी बात मैं और बता दूँ कि इसके समस्त जो इतने भी एग्जाम में, अब पिछले एग्जाम में पेपर आए थे उनका हमने साइट पर डाल दिए हैं, कहीं भटकने की जरूरत नहीं है। उसमें आपके टाइपिंग के जो भी है ट्यूटोरियल वो भी उसमें डाले गए हैं, टाइपिंग में क्या क्या पूछा गया था, किस प्रकार की टाइपिंग करवाई गई। दूसरी चीज़ ये भी डाली गई है उसमें कि आंसर की क्या है। और तीसरी बात, हम खुद भी वीडियो बनाकर उनके सॉल्यूशंस आपको देंगे, ठीक है। तो तीन चीज़ें हमने कर दी है, अब आपको उनको डाउनलोड करना है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल दिया है, देख लीजिएगा। हमारे साइट पर जाकर अलग ही पोर्टल बनाया हमने इसके लिए, अलग ही टेप बनाया है कनिष्ठ सहायक के लिए, उसमें समस्त जानकारी हम देते रहेंगे। सबसे पहले हम ही दे रहे हैं, हम ही देंगे। तो वहाँ जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा और उसको सोल्व करिए ताकि आइडिया लगे आपका किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगला प्रश्न अपना है, नितिन गुप्ता ने पूछा बुक कौन सी परचेज करें। दोस्तों ये बता दूंगा मैं, बुक का अभी पूरा एनालिसिस करना पड़ेगा। अभी मार्केट में जो बुकें हैं जीके अगर मान लो आप लक्ष्य खरीदते हैं तो वो बहुत अच्छी बुक है, लेकिन एक एक करके कितनी बुकें खरीदोगे, इकोनॉमी की अलग खरीदोगे, मैथ की अलग खरीदोगे, आर एस अग्रवाल लाओगे, कौन कौन से लाओगे। इसलिए मैं ये इंतजार कर रहा हूँ कि अच्छी सी कोई गाइड आए, उसमें से या तो हो सकता है हम ही आपको प्रोवाइड करा दें, क्योंकि हमने भी बोला है कुछ एक ऑथर से, मैंने कहा हमारे साथ कंबाइन कीजिए और हम फ्री में प्रोवाइड करेंगे, हम कोई पैसा नहीं लेंगे, हम जो भी देंगे पीडीएफ के माध्यम से देंगे, फ्री में देंगे, जो सब ठीक है। रमेश मीणा जी हैं, इसने पूछा, इन्होंने पूछा है sir my question is both Hindi and English typing necessary? Yes, both Hindi and English typing necessary in the LDC. सरकार सर एलडीसी के लिए सभी सब्जेक्ट के लाइव क्लासेस स्टार्ट कीजिए। दोस्तों कम जीएस की और हमने जीके की तो चलाई रखी है, मैथमेटिक की आज से स्टार्ट कर दी है लेक्चर, और बाकी जो बचे हुए हैं उनके भी लेक्चर हम स्टार्ट करने की तैयारी में हैं, कर देंगे बहुत जल्दी। विशाल राठौड़ ने पूछा है सर एलडीसी में नेगेटिव मार्किंग सिस्टम है क्या? बिल्कुल सही बात है, पिछली बार जब एलडीसी का एग्जाम हुआ था तब नेगेटिव मार्किंग हुई थी, one by third negative marking थी, यानी कि आपने चार क्वेश्चन किए हैं, तीन आपके गलत हैं, एक आपका सही है, तो कितना नंबर मिलेगा आपको? जीरो। और अगर मान लो आपने एक क्वेश्चन किया, एक ही गलत है, तो zero point three three marks आपके काट लिए जाएंगे, माइनस में आपके नंबर आएंगे।
पूजा शर्मा ने पूछा है good afternoon sir, sir R S C I T का सर्टिफिकेट फॉर्म के साथ फिल अटैच करना पड़ेगा। दोस्तों मैं आपको बता दूं, मैं बता चुका हूं ये बात कि R S C I T का जो सर्टिफिकेट है वो अटैच नहीं करना है, आपको उसके नंबर लिखने हैं, वहाँ पे कितने नंबर आपने गेन किए हैं, आपने जो गेन किया है वो एस एस ओ पोर्टल पे लिखना पड़ेगा और वहाँ से ही आपकी परसेंटेज वहाँ पे शो कर देगा और उसके बाद आपके फॉर्म फिलअप होगा। दूसरी बात ये होगी, जब आपका वेरिफिकेशन होगा डॉक्यूमेंट का तब आपको उसको ले जाके दिखाना है, तो आपको नंबर तो लिखने पड़ेंगे, इसके लिए आपके पास पूरा आर एस सी I T का जो है पास होना जरूरी है। राहुल फाटक इन्होंने लिखा है सर जब जून में फॉर्म फिल हो जाएंगे तो ऐसी यानी सितंबर तक एग्जाम डेट क्यों ली गई है? पहला प्रश्न इनका ये। दूसरा प्रश्न इनका है सर ये सब जानबूझ के किया गया है सब बेरोजगारों से अपने इलेक्शन के लिए वोट। दोस्तों ये इस बारे में मैं ज़्यादा कमेंट नहीं करूंगा, सरकार का अलग अलग रवैया होता है, आपको पता है हर सरकार अपना फ़ायदा भी देखती है, लेकिन यहाँ पर ये कंडीशन ऐसी बन रही है कि सरकार का फ़ायदा तब होगा जब आपका फ़ायदा होगा, क्योंकि आपका फ़ायदा होगा तभी तो आप वोट देंगे, तो इसलिए सारी वैकेंसी निकाली गई है। अगर मान लो आपको आ, ये वैकेंसी नहीं होती है, सब बेरोजगारों को भड़काया जा रहा है, कुछ भी किया जा रहा है, तो इसके अंदर फिर आप सरकार को वोट क्यों दोगे? तो डेफिनेटली अपने पैर पे कुल्हाड़ी वो मान रहे। और दूसरी बात ये बताओ, ये डिस्कस करने का आपका टाइम नहीं है दोस्तों, ये चीज़ें डिस्कस मत करो, आप सिर्फ अपनी पढ़ाई करो। अब वैसे भी राजस्थान में इतनी वैकेंसियाँ निकली, ऐसा तो नहीं होगा कि एक ही वैकेंसी में ये चीज़ें नहीं हो, सब वैकेंसियाँ निकली, कहीं ना कहीं उनको नियुक्ति मिलेगी। इसकी बात की मैं गारंटी नहीं देता कि 2018 में आपकी जॉब लग जाएगी, लेकिन इस बात की मैं गारंटी देता हूँ कि ये वैकेंसी निकली है, इतने पोस्टों में निकली, इसका एग्जाम होगा और इसका एग्जाम होने के बाद जो रिजल्ट में पास होगा उसको नौकरी मिलेगी। समय लग सकता है, कारण ये कि समय लगने का कारण अपने पास सिर्फ एक यही है क्योंकि बहुत ही लचर अपना सिस्टम है, बहुत ढीले ढीले काम करता है, लेकिन ऐसा नहीं कि सब कुछ ही फेक है, ये मान के मत चलिए। अगला प्रश्न पूछा है अभिषेक उपाध्याय ने पूछा है बेस्ट बुक कौन सी, बुक के बारे में वीडियो हम डालूंगा। और कंप्यूटर सर्टिफिकेट कौन सा वैलिड है? दोस्तों कंप्यूटर सर्टिफिकेट के बारे में मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, जब संपूर्ण जानकारी मैंने दी थी उसमें तमाम सर्टिफिकेट के बारे में खोल खोल के बताया था, एक एक बात को मैंने दो दो बार रिपीट करके बताया, तो उसमें आप देख सकते हैं। सोहन सिंह राजपूत ने पूछा है एलडीसी भर्ती कब तक कंप्लीट होगी? दोस्तों दिया तो सितंबर का है, उसके बाद दो महीने का समय लगता है टाइपिंग टेस्ट में, ये सारी चीज़ें होने में, रिजल्ट रिजल्ट आने में, और उसके बाद इसकी मेरे हिसाब से तो ज्वाइनिंग ले जाना चाहिए क्योंकि यही टाइम होता है। बाकी अगर और टाइम होगा, ज़्यादा टाइम लगता है तो फिर आप देख लीजिए बोर्ड का रवैया इस पर डिपेंड करता है, बोर्ड की कार्यशीलता पर निर्भर करेगा आपकी जॉब कब लगेगी। R S C I T running वाले भी डाल सकते हैं, आर एस सी I T के बारे में बता चुका हूँ, डाल सकते हैं या नहीं डाल सकते। सुशील पांचाल ने पूछा है टाइपिंग टेस्ट कौन से मंथ में होगा? दोस्तों सितंबर में आपका एग्जाम हो रहा है तो सितंबर, अक्टूबर, नवंबर में देख लो, सितंबर खत्म हो जाएगा वो तो अक्टूबर और नवंबर में आपका टाइपिंग टेस्ट होने की संभावना है, तो आप चाहें तो तैयारी कर सकते हैं, इसे भी कोई दिक्कत नहीं है, अच्छी तरीके से हो जाएगा, बहुत टाइम है। Sir R S C I T running वाले फॉर्म फिल कर सकते हैं क्या? R S C I T running वाले फॉर्म फिल कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, इसकी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में शुरू में ही दे चुका हूँ।
गोविंद शर्मा उन्होंने बोला है कि अच्छी बुक बताओ सर राजस्थान जीके की। राजस्थान जीके के लिए वैसे अगर आप जीके की अध्ययन करना चाहते हैं तो जीके की जियोग्राफी के लिए मैंने एल आर भल्ला साहब की एक बुक है, उसका रिव्यू मैंने कर रखा है, वो है। और उसके अलावा लक्ष्य राजस्थान एक बुक आती, बहुत ही बढ़िया राजस्थान जीके की वो बुक है, आप उसको फॉलो कर सकते हैं, लेकिन जीके जीके के लिए ही वो है। सर ये वैकेंसी आर एस एम एस भी लेगा, आप जानते हो ये राजस्थान जीके कहाँ से पुट करता है पता नहीं, इसीलिए अच्छी बुक बताओ स्टूडेंट को। बिल्कुल सही है, लक्ष्य राजस्थान जो है वहाँ से सारा मटेरियल आपका कवर हो सकता है, बहुत अच्छी बुक वो है। ये महेश वैष्णव उन्होंने पूछा है सर राजस्थान इकोनॉमिक्स भी पढ़ाना स्टार्ट करें। बिल्कुल, हम जितना हो सके उतना मटेरियल आपको देंगे। अमित यादव ने पूछा है सर मैं आर एस सी I T अब कर रहा हूँ। दोस्तों मैं आर एस सी I T के बारे में हर चीज़ आपको बता चुका हूँ, ये सारी चीज़ें आप खुद कंसिडर कीजिए कि किस प्रकार से आपको ऐसी चीज़ें करनी है। सर जी सिलेबस वही रहेगा क्या? दोस्तों सिलेबस वही रहने की संभावना है, 90% तक सिलेबस वही रहेगा, 10% तक सिलेबस चेंज हो सकता है, 10% में भी हो सकता है टेक्नोलॉजी का पार्ट थोड़ा इसके अंदर आ सकता है, क्योंकि टेक्निकल आईटी का जो पार्ट होता है कंप्यूटर वाला वो पूछे जाने की संभावना है। आजकल दोस्तों एक चीज़ आपको पता नहीं होगी, पहले जीएस जो आपका होता था General SCIENCE, उसमें सिर्फ क्या आता था, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी, लेकिन अब उसमें एक चीज़ और ऐड कर दी गई है, हो सकता है इसमें भी हो जाए, आईटी का जो है वो भी पार्ट उसमें ले लिया जाता है जीएस के अंदर ही। तो कंप्यूटर में ऐसे प्रश्न पूछ लिए जाते हैं कंप्यूटर संबंधित, आपने देखा होगा कांस्टेबल के एग्जाम में तक कंप्यूटर संबंधित प्रश्न आए थे, तो आप उसको छोड़े नहीं। आइए और कंप्यूटर का एडमिट कार्ड कब डाउनलोड होंगे? दोस्तों ये बहुत जल्दी भी डाउनलोड होने वाले हैं, 27 तारीख पहले इनके फॉर्म जो है वो पूरे फिल करवाए जाएंगे, उनके बारी ये बारी आएगी ये एडमिट कार्ड डाउनलोड करवाने की। सेकंड पेपर साथ में होगा क्या? दोस्तों सेकंड पेपर में ज़्यादा टाइम इसमें होता नहीं है, फेज जो है वो दूसरी टाइम पे होता है, पेपर तो एक साथ ही होता है। आर एस सी I T अब स्टार्ट कर सकते हैं क्या? कोई चांस नहीं है, R S C I T start मत कर दीजिए। अगर आप अगले एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो फिर कर सकते हैं। बी सी ए वाले कैंडिडेट फॉर्म फिल अप कर सकते हैं क्या जिसकी R S C I T complete ना हो? बिल्कुल बिल्कुल, ये सबसे बड़ा था, मैंने बताया भी था आपको पूरे वीडियो में, बी सी ए वाले जो हैं इसमें कंसिडर किए जाते हैं। सर टाइपिंग में कंप्यूटर ले जाना है क्या? बिल्कुल उसमें लिखा हुआ है, लेकिन मैंने आपसे कहा इस नोटिफिकेशन में बदलाव होगा, तो आप इसको पूरा मान के मत चलिए, क्योंकि ये तो कुछ भी लिख देंगे, कल को बोल देंगे। एक बात आप मेरे को बताइए, मैं एज ए टेक्निकल पर्सनालिटी में मुझे पता है मेरा कंप्यूटर में क्या है, मैं ऐसा सॉफ्टवेयर डाल के वहाँ लेके चला जाऊँगा उस कंप्यूटर के अंदर, जो पूरे बोर्ड वाले हैं ना सारे बैठ के चेक करेंगे ना तो भी नहीं पता कर पाएंगे कि इसमें क्या है। मैं टाइप नहीं करूँगा तो भी टाइप हो जाएगा अपने आप ऑटोमेटिकली। हो सकता है ना, हैकिंग जब बाहर से हो सकती है तो अंदर से क्यों नहीं हो सकती है? तो कंप्यूटर ही मेरा ही है, तो ऐसा क्या बोर्ड कुछ भी लिख देगा क्या? ये बोर्ड है भाई, होगा ये चेंज। मनोज मीना लिखते हैं सर इंजीनियरिंग से ग्रेजुएशन वालों के स्टूडेंट के लिए R S C I T compulsory है क्या? दोस्तों यार ये होना तो नहीं चाहिए, ये गलत कर रहे हैं ये लोग, क्योंकि जिसने बीटेक किया है बीटेक के अंदर तो कंप्यूटर का पूरा सब कुछ आ जाता है, लेकिन उसके लिए भी मांगते हैं ये। ओनली सी एस ब्रांच को इन्होंने छोड़ रखा है, सी एस I T इसी तक से भी ये मांगते हैं। तो ये बोर्ड हो सकता है जैसे पटवारी का एग्जाम पिछली बार हुआ था उसमें चेंज किया था, इस बार भी वैसे कर दे, लेकिन अभी तक तो कोई इसकी इन्फॉर्मेशन दी नहीं है। Sir give me book for English, English के लिए बुक आपको बता दी जाएगी, पीडीएफ भी आपका अपलोड करवा दिया जाएगा, वो हमारे हेडक है, आप इसमें चिंता ना करें। कांति पटेल ने पूछा है मेरी क्वेरी आई एग्जाम के फॉर्म से रिलेटेड है, ग्रेजुएशन पीजीडीसीए में है मेरे पास, मैं क्वालिफिकेशन बढ़ने के लिए कौन सा ग्रुप चॉइस में फिल कर सकता हूँ, समझ नहीं आ रहा। दोस्तों जो आपको आईए की पूरी जानकारी वो पहले दे चुका हूँ मैं, और अब तक भी अगर आईए में फॉर्म भरने के बारे में ही आप सोच रहे हो तो फिर तो यार I don't think कि कुछ होने की संभावना है, क्योंकि अब फॉर्म भरने का सोचने का टाइम नहीं है। अब आपको आईए की तैयारी आधी लोगों की तो मैंने पूरी करा, कोर्स ही पूरा करवा दिया मैंने आईए का लगभग लगभग, तो अब आप सोच रहे हैं कि आईए की। सुभाष चंद जाट जो है इन्होंने पूछा sir I am graduate but I not computer course, I have not computer course, what should I do. दोस्तों आपको करना यही चाहिए, कंप्यूटर कोर्स नहीं है तो आर एस सी I T तो मस्ट है इसमें, विदाउट कंप्यूटर की कोई से छोटा मोटा कोर्स नहीं है तो फिर आप नहीं कर सकते। जयदीप शेखावत हैं, रॉयल से इन्होंने लिखा हुआ है अपने नाम के आगे, रॉयल से खुद होंगे। सर जो टाइपिंग फेज है उसमें दोनों मतलब हिंदी इंग्लिश करनी है या पहले कोशिश भी कर लो, जैसे इंग्लिश में मैंने टाइपिंग का पूरा बता दिया आपको, पास करने का मैंने बता दिया ना, साठ नंबर आप आसानी से ला सकते हैं। वो तरीका जो मैंने अभी वीडियो की शुरुआत में बताया उससे फॉलो करो, आसानी से आपका हो जाएगा। मोनू शर्मा ने लिखा है सर सचिवालय के लिए किस तरह की स्टडी अपनाएं, सर आपसे निवेदन है कि साइंस और एलडीसी में टॉपिक है स्पेस टेक्नोलॉजी वाला, तो आप प्लीज़ स्पेस टेक्नोलॉजी की दोस्तों इसका वीडियो मैं बहुत जल्दी शेयर करने वाला हूँ, कोई दिक्कत नहीं, स्पेस टेक्नोलॉजी पूरी करवा दी जाएगी। टेक्निकल पोर्शन तो वैसे ही अपना। सर प्लीज़, ये महेंद्र सिंह ने लिखा है sir please tell me any change in the notification of LDC form R S M I have seen a video on YouTube that some minor change has done notification, please tell. ज़्यादा कुछ अभी जो चेंज हुआ है वो नहीं हुआ है, उसमें जो अपने सैनिक भाई लोग हैं उन सैनिकों के लिए बदलाव किया है। भूतपूर्व सैनिक ही पहले इसको भर सकते हैं, अब रनिंग जो सैनिक है वो जो भूतपूर्व होंगे वो भी इसको भर सकते हैं। और एस टी एस सी के जो अपने बंधु हैं उनके बारे में थोड़ा रियायत दिए, उनके पैंतीस नंबर में ही अब इसको इसमें क्वालिफाई कर जाएंगे। अगला प्रश्न ये है सर आप एलडीसी के लिए बेस्ट बुक बता दीजिए। दोस्तों मैं बुक के बारे में बता चुका हूँ, एक वीडियो आएगा उसमें सारा बुक का आपको जानकारी दे दी जाएगी। सर टाइपिंग हिंदी इंग्लिश में कितने टाइम में कितने वर्ड टाइप करने हैं, टाइपिंग का पूरा चीज़ यहाँ पे बता दी गई है। आर एस सी I T चल रही है, पूरी नहीं हुई है। दोस्तों कुल मिला के सारे प्रश्न वैसे ही आ रहे हैं, सर सिलेबस में चेंज होगा क्या, रनिंग स्टेटस, सारी चीज़ें जो यहाँ पे बता दी गई है मैंने, वही क्वेश्चन बार बार रिपीट होकर आ रहे हैं, तो इसमें ज़्यादा टाइम हम खर्च नहीं करेंगे। राजेश कुमार यही इन्होंने लिखा है, बहुत ज़्यादा इन्होंने लिखा था कि पढ़ते हैं इन्होंने क्या लिखा है।
R S C I T दोस्तों एक तो क्या है, आप इतना ज़्यादा लिखते हो ना तो इससे बहुत अच्छा मुझे भी लगता है। कारण क्या है कि आप कम से कम हम पे फेथ करते हो इसलिए लिखते हो, और हमारी भी इच्छा ये होती है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा सही जानकारियाँ आपको दें। R S C I T या सी सी जी जो भी सर्टिफिकेट है वो कब तक बने होने चाहिए एग्जाम डेट से पहले टाइपिंग से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन तक। दोस्तों एग्जाम डेट से पहले की बात नहीं है, आपको जो R S C I T का सर्टिफिकेट है वो बता चुका हूँ मैं आपको। ऐसे तो पोर्टल पे नंबर उसके डालने पड़ते हैं, कितने नंबर आपके आए, कितना स्कोर आपने किया, तो आपको पहले ही वो चाहिए। दूसरी बात इन्होंने लिखी है, फॉर्म भरते समय R S C I T या कंप्यूटर का कोई भी कोर्स किया हो तो उसका रजिस्ट्रेशन नंबर ऐसा कुछ फिल करना पड़ता है। बिल्कुल पड़ता है। थैंक्स, आप काफ़ी अच्छा पढ़ाते हैं सर जी, ऐसे ही पढ़ाते रहिएगा, दुनिया वाले कुछ भी कहें आप रुकना नहीं, चलते रहिए। अरे ऐसा कुछ बात नहीं है, मैं दुनिया की वैसे भी नहीं सुनता हूँ। थैंक यू, आपने मेरे लिए ऐसा कहा। हमारा जो मकसद है वो हम करेंगे। एकलव्य शिक्षा केंद्र है, इन्होंने पूछा है सीसीजी फॉर्म डालने से पहले एक नहीं है। दोस्तों ये सारी जानकारी मैं आपको दे चुका हूँ टाइपिंग एलडीसी फॉर्म के बारे में। तो ये आज अपनी एलडीसी पे वर्कशॉप थी, उसमें लगभग लगभग आपके सारे प्रश्न जो है हमने बहुत जल्दी से ये कर लिए हैं। और, और भी कोई डाउट हो तो आप रख लिख दीजिए फॉर्म भरने से पहले, और फॉर्म भरने के बावजूद भी आपके डाउट आएंगे, टाइम टाइम पे हम इसकी वर्कशॉप लगाते रहेंगे। फिलहाल के लिए धन्यवाद, बने रहिए DSGuruji के साथ। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में जरूर लिखें। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।